तो इस वाले क्वेश्चन को देखो बच्चों, ये एक आसान क्वेश्चन है। अगर अपने पास कोई न्यूक्लियस है, ठीक है ना, आ, यहाँ से X और N और यहाँ से M nucleus है, इमिट वन अल्फा पार्टिकल, अगर अल्फा पार्टिकल इमिट करता है तो जो अल्फा पार्टिकल है कुछ नहीं है, वो हीलियम न्यूक्लियस है। तो जब अल्फा पार्टिकल इमिट होता है तो एटॉमिक नंबर जो होता है वो दो कम होगा और मास नंबर चार कम होगा। तो मान लो ये Y बनाया तो ये बनेगा n minus two और जो मास नंबर होगा वो m minus four होगा, ठीक है। अब ये कहता है बीटा इमिट किया, टू बीटा इमिट किया, तो जो बीटा पार्टिकल होता है वो जब भी वो इमिट होता है तो एक बीटा पार्टिकल में जो मास नंबर है वो, ठीक है, एटॉमिक मास जो है, ये एटॉमिक मास एटॉमिक नंबर जो है, एटॉमिक नंबर एक कम होगा तो दो में दो कम होगा और मास नंबर वही रहेगा, ठीक है। तो ये मान लो Z बनाया और जब Z बनाया है तो ये n minus two और दो बढ़ेगा तो प्लस टू और m minus Z वही रहेगा, तो दो एक कट कुट के जीरो हो गया तो n बचा। तो फाइनली जो x आएगा वो n m minus four बचा होगा, ठीक है। मतलब अपना सी ऑप्शन सही हो गया होगा। Thank you.